आप देखिए ना जरा पिलर की स्थिति देखिए, नीचे कुछ है ही नहीं, पिलर ऐसे आसमान में लटक रहा है। तो अधिकारी लोग ना आवेला आप लोगन के देख रेख करे करते कि आप लोग कहाँ रहत हमें।
काहे आवलन आवलन देख रेख के कहीं चल जाना लोग कहीं पता नहीं चलला।
हाँ, तो आखिर एकर स्थितियां काहे ना नीक
आ तो प्रधान वाला नाइन बाड़ा प्रधान के चाही कुल करे के।
ना तो हम अपने फंड से क्या क्या करा सकते हैं गांव में खड़ंजा कराएं, आरसीसी कराएं, किसको कराएं।
पूंजी लगेगी बिल्कुल। हम्म। तो इस अलमारियां जर्जर हो चुकी हैं, ऊपर से पलस्तर नीचे गिर रहा है और किसी भी वक्त कोई भी दुर्घटना घटित हो सकती है। दोस्तों, जहां एक तरफ भारत सरकार लगातार स्वच्छता अभियान पर काम कर रही है, वहीं शुद्ध पेयजल को लेकर के भी सरकार काफ़ी ज़्यादा कंसर्न है और उसको लेकर के कई तरह की योजनाएं भी बनाई गई हैं। लेकिन डीहाघाट गांव में जब हम आए तो हमें ये पता चला कि यहाँ की जो एक सबसे मुख्य समस्या है वो है शुद्ध पेयजल की। लोगों को शुद्ध पेयजल नहीं मिल पाता है, इसका कारण ये टंकी है। ये टंकी जो आप मेरे पीछे देख रहे हैं, ये टंकी बन करके पूरी तरह से तैयार है। बाहर से आप देखेंगे तो आपको ऐसा लगेगा कि भाई इतनी अच्छी टंकी है, इतना बढ़िया पेंट पॉलिश सब किया है, इसमें आखिर दिक्कत क्या हो सकती है। तो दोस्तों ये बता दें हम आपको कि ये जो टंकी है ये सिर्फ दिखाने के लिए है, इसका काम कुछ भी नहीं है, क्योंकि यहाँ पर सप्लाई अभी तक नहीं हो पाई है, अभी तक गांव के लोगों को इस टंकी के द्वारा पानी नहीं मिल पाया है। इसी बारे में हमारे साथ बात करने के लिए चाचा जी हैं। चाचा जी, क्या नाम है आपका?
हमारा नाम राज बहादुर राय है।
जी।
मैं पशु चिकित्सालय का कर्मचारी हूँ।
अच्छा।
मैं यहीं चौबीसों घंटा रहता हूँ।
जी जी।
ये बिल्डिंग सिंचाई विभाग की तीन साल से बन रही है।
जी।
अगले साल बन करके तैयार हो गई, लेकिन गांव में अभी पाइप नहीं पहुंच पाई।
जी। हम्म।
पचास परसेंट ही पाइप पहुंच पाई है, पचास परसेंट गांव पाइप विहीन है।
हम्म। हम्म।
आ एक साल हो गया, आज तक ठेकेदार महोदय नहीं आए, न यहाँ के पानी की सप्लाई का कोई कार्य किए।
जी। हम्म।
अब उसका कारण क्या है विभाग जानता होगा या ठेकेदार जानते हो, जिसके विषय में गांव को तथा हम लोगों को कोई जानकारी नहीं है।
हम्म। तो अभी आधे गांव में जो है वो पाइपलाइन बिछ चुकी है और जब तक पूरे गांव में पाइपलाइन नहीं बिछ जाती है तब तक सप्लाई नहीं आ पाएगी।
जी जी नहीं आ पाएगी।
तो इसको लेकर के आप लोगों ने कोई कंप्लेन या ठेकेदारों से अगर आपने बात की हो गांव के लोगों ने?
जी यहाँ यहाँ कई बार इंजीनियर महोदय आए थे, ठेकेदार के साथ आए थे।
जी। हाँ हाँ।
पर्सनल हम यहाँ चूँकि मौजूद थे तो हम इंजीनियर साहब से पूछे कि सर इसमें सप्लाई गांव की क्यों नहीं हो पा रही है, क्या दिक्कत हो रही है।
जी जी।
तो बताए कि जल्द ही जल्द जल्द से जल्द इसकी सप्लाई हो जाएगी, आप लोग इसके विषय में घबराइए मत।
हम्म। हम्म।
आज से पंद्रह दिन पहले एक संस्था कोई आई थी जो इसका निरीक्षण की।
हम्म।
निरीक्षण के दौरान वो लोग बताए कि पानी की सप्लाई जो हो जाएगी, हम लोग इसके लिए प्रयत्न कर रहे हैं।
अच्छा, तो लेकिन जो मेन यहाँ के ठेकेदार हैं उन्होंने ये जो बात आपने हमें बताई है वो कितने समय पहले कही थी कि काम हो
जी।
लगभग आठ महीना हो गया।
आठ महीना। और इस आठ महीने के दौरान अभी तक कोई खास कार्य नहीं हुआ है।
कोई कोई काम नहीं हुआ, कोई काम नहीं हो पाया।
अच्छा।
हम एक बार उनसे पूछे थे तो ठेकेदार यही बताए थे कि चाचा इस विभाग का ट्रांसफ़र किसी दूसरे विभाग में हो गया है, जिसमें पैसा हमारा जो है डूब गया है।
अच्छा।
अब दूसरे विभाग में जब हो गया तो वहाँ हम अपना जो है काम ले रहे हैं, और फिर जब उसमें हम पा जाएंगे काम तो इस काम को पूरा कराएंगे।
हम्म। हम्म। अच्छा, और तब तक जो ये गांव के लोग हैं तब तक ये ऐसे ही अशुद्ध जल पीते रहेंगे। ये यहाँ की स्थिति है दोस्तों, मैं आपको दिखा दे रही हूँ एक बार। और एक बार ज़रा अंदर भी हम आपको लेकर के चलते हैं, ज़रा अंदर भी आइएगा चाचा जी, ज़रा देखते हैं क्या स्थिति है।
जी चलिए चलिए, खोलवा ओके बाबू, ओके।
हम्म।
हाँ तो पहले ही एक अंदर
अंदर हम आपको ले चलते हैं दोस्तों। ये देखिए सब कुछ बन करके तैयार है। और यहाँ पर अब हम आपको दिखाते हैं, ये वो जगह है जहाँ पर मोटर लगना चाहिए था। मोटर आ चुका है यहाँ पर,
मोटर आया था, लेकिन यहाँ से मोटर फिर कहीं लेकर ठेकेदार चले गए, हाँ लगा नहीं।
लेकर के चले। अच्छा, और ये जो मोटर रखा हुआ है इसका क्या काम होता है?
ये टुल्लू पंप है, ये जब मकान बन रही थी तो इसमें मजदूर काम कर रहे थे, नल में लगाया गया था।
अच्छा, हाँ, अच्छा, तो यहाँ पर जो है वो मोटर आया था, मोटर आकर के चला गया, लग नहीं पाया।
जी हाँ, लग नहीं
ये देखिए सब कुछ, सारी व्यवस्थाएं जो हैं वो लगभग पूरी हो चुकी हैं, यानी एक तरीके से सरकार की तरफ से फंड आया होगा, इस गांव को शुद्ध पेयजल जो है वो सरकार ने देने का प्रयत्न किया होगा, लेकिन कुछ कारण की वजह से अभी तक ये जो योजना है ये अभी तक पूरी नहीं हो पाई है।
जी
लोगों को अभी भी, गांव के लोगों को हैंडपंप से पानी पीना पड़ रहा है, अभी भी उन्हें शुद्ध पानी नहीं मिल पा रहा है। दोस्तों अभी फ़िलहाल हम जिस इमारत में हैं ये वो इमारत है जहां पर पशु चिकित्सालय के कर्मचारियों के रहने के लिए यहाँ जगह बनाई गई है। लेकिन अब इस इमारत की हालत आप देख सकते हैं कि क्या स्थिति है, काफ़ी ज़्यादा जर्जर हालत है, मकड़ियों ने अपने जाले बुन लिए हैं। अंदर भी हम एक बार आपको दिखाई देते हैं कि क्या स्थिति है यहाँ की। ऐसा लगता है सालों साल तक यहाँ पर कोई आया नहीं है। और ये देख सकते हैं आप किस तरीके से जो है ये तार लटक रहे हैं, ज़मीन की क्या स्थिति है। हमारे साथ चाचा जी हैं। चाचा जी ज़रा बताइए कि ये कर्मचारियों के रहने की जगह है, यहाँ पे अगर कर्मचारी नहीं रह रहे हैं तो रह कहाँ रहे हैं?
जी। कर्मचारी जो है इसी गांव के बगल में क्वार्टर पर रहते हैं, क्वार्टर
क्वार्टर पर रहते हैं। और ये सरकार की तरफ से ये जगह दी गई है, लेकिन इसकी स्थिति ऐसी है, इस वजह से उनको क्वार्टर में रहना पड़ा।
जी। इसी नाते का क्वार्टर नहीं ठीक है तो क्वार्टर लेकर रहना पड़ता है।
हम्म। अच्छा, तो ये इसकी स्थिति ऐसी है क्यों? इसको मतलब मरम्मत क्यों नहीं हुआ या कोई फंड वगैरह नहीं आया सरकार की तरफ से?
आ हमारे जानकारी में तो अभी तक कोई फंड नहीं आया, न कोई पैसा मिला, न मरम्मत का कोई कार्य हुआ।
हम्म। जी।
आ जैसे हमारे यहाँ डॉक्टर साहब लिखते हैं, बताते हैं तो ये पता चलता है कि सरकार के पास जो है मरम्मत के लिए कोई व्यवस्था नहीं है।
जी। व्यवस्था नहीं है, ये दिक्कत है यहाँ की। एक बार आप देख लीजिए, ये कहीं ना कहीं ये दर्शाती है कि गांव में अभी भी कितनी सारी दिक्कतें हैं जिन पर काम होना बाकी है, जिन पर अभी भी जो है वो लोगों का ध्यान नहीं जा रहा है। अच्छा, बाढ़ के समय में तो ये जो एरिया है ये डूब जाता होगा पूरी तरह?
पानी से हाँ, पानी से डूब जाता है, बिल्डिंग के अंदर पानी भर जाता है, पूरे बिल्डिंग के अंदर पानी भर जाता है।
हम्म, पूरी बिल्डिंग के अंदर। अच्छा, और ये बताइए कि जब बाढ़ आती है तो जाहिर सी बात है लोगों में बीमारियां फैलती हैं, लोगों में भी बीमारियां फैलती हैं और उसके साथ उनके जो मवेशी होते हैं, जो जानवर होते हैं, उनमें भी बीमारियां होती होंगी।
जी। जी जी
और आप पशु चिकित्सालय में कार्यरत हैं, तो आप बताइए कि दिक्कतें तो बहुत होती होंगी जब बाढ़ होती होगी, तो आप लोग इस क्लिनिक में तो काम कर नहीं पाते होंगे।
जी। नहीं, ऐसा है कि सामान को जो है रैक पर ऊपर रख दिया जाता है और जो भी मरीज आता है या हमको बाहर जाना पड़ता है या डॉक्टर साहब को बाहर बाहर जाना पड़ता है तो हम लोग जो है अपनी दवा ववा ले कर के बाहर बाहर ही जा कर के काम करते हैं।
हम्म, जी, हाँ जी,
अस्पताल पर बैठने लायक नहीं है, जिसके वजह से अस्पताल के बगल बगल इधर उधर के घर पर जा कर के हम लोग बैठते हैं।
हम्म, अच्छा, तो देखिए ये कितनी असुविधा हो जाती है इन लोगों को, इन्हें घर घर जा कर के इलाज करना पड़ता है, क्योंकि जो हॉस्पिटल है इस तरफ मैं आपको दिखा देती हूँ। हालांकि हॉस्पिटल देखने में तो थोड़ा ठीक ठाक दिख रहा है क्योंकि यहाँ पर लगातार डॉक्टर आते रहे हैं, तो इस वजह से जो है वो साफ सफाई तो है, लेकिन बिल्डिंग की अगर बात की जाए तो बिल्डिंग जो है वो काफ़ी जर्जर अवस्था में नज़र आ रही है। मैं एक बार आपको उधर भी ले लेके चलती हूँ। देखिए, गांव में छोटी छोटी चीज़ों पर अगर कार्य किया जाए तो उस गांव की तस्वीर बदल सकती है। अब इस गांव में जो छोटी छोटी समस्याएं हैं अगर इनका निवारण कर दिया जाए तो इस गांव की तस्वीर काफ़ी हद तक बदली जा सकती है। लेकिन अफसोस की बात है कि इस पर ध्यान नहीं दिया जाता है, लोग ध्यान नहीं देते हैं और इस वजह से धीरे धीरे ये समस्याएं और ज़्यादा बड़ी हो जाती हैं। देखिए, हम अस्पताल पर पहुंच चुके हैं। ये अस्पताल है, यहाँ पर अभी कुछ देर पहले डॉक्टर साहब थे।
जी जी।
अच्छा, अभी दोपहर का वक्त है तो इसलिए जो है वो गए होंगे।
ढाई ढाई बजे, हाँ हाँ, ढाई बजे बंद हुआ है तो बंद करके जो है सारे लोग इधर उधर चले गए।
हम्म, हाँ,
अंदर का सीन भी ले लीजिए।
चलिए, ये तो थोड़ा बहुत ठीक ठाक हालत है।
अरे इसकी देखिए, इसको कैसे जो है कोई रंगाई पुताई कर सकता है।
अरे बाप रे बाप।
बैठने कैसे बैठते हैं बरसात में लोग।
ऐसा है कि बरसात के सीज़न में जहाँ हम लोग खड़े हैं, इसके फर्श पर पानी आ जाता है, यहाँ बैठने के लायक नहीं रहता है।
हाँ हाँ जी, हम्म,
तो उस समय घर के, इस अस्पताल के अगल बगल के जो घर हैं वहाँ बैठ कर के समय जो है बिताया जाता है।
ये देखिए, ये इस पशु चिकित्सालय की हालत है जो हम आपको दिखा दें। अलमारियां जर्जर हो चुकी हैं, ऊपर से पलस्तर नीचे गिर रहा है और किसी भी वक्त कोई भी दुर्घटना घटित हो सकती है।
हो कर सकती है जी जी।
हम्म,
क्या फाटक की स्थिति जर्जर है, कोई भी फाटक बंद नहीं होते हैं, सारे फाटक टूट गए हैं।
अच्छा। हम्म। अच्छा। तो ऐसे में जो दवाइयाँ वगैरह होंगी वो भी चोरी होने का डर होता होगा?
चोरी होने का डर है, लेकिन चूँकि यहाँ चोरी नहीं होते, चूँकि हम लोग यहाँ बाहर रहते हैं लगभग चौबीसों घंटे, जिसके वजह से अभी फ़िलहाल कोई दिक्कत नहीं है, दिक्कत नहीं हो सकता है, हो सकता है।
जी जी। कोई ऐसी दिक्कत नहीं है, लेकिन फिर भी हो सकता है ना। तो दोस्तों, इस गांव में घूमते हुए हम एक इमारत के पास आ पहुंचे हैं। ये इमारत एक शरणार्थी घर है जो कि इस गांव के लोगों को बाढ़ से बचाने के लिए बनाया गया है। अब ये बाढ़ के बारे में आपको बता देती हूँ कि ये जो गांव है, जो डीहाघाट गांव है, ये दो नदियों के बीच में पड़ता है। इस वजह से यहाँ पर अक्सर करके जैसे ही बरसात आती है बाढ़ की स्थिति काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है, क्योंकि अगर एक नदी उफनती है तो जाहिर सी बात है उसका असर इस गाँव पर होता है। और यहाँ पर तो दो दो नदियाँ हैं जिसकी वजह से ये गाँव 110% बाढ़ग्रस्त हो जाता है। इसलिए इस गांव के लोगों को बाढ़ से बचाने के लिए, क्योंकि ये जो इलाका है ये थोड़ा सा ऊंचाई पर है, तो इस ऊंचाई वाले एरिया में जो है इस शरणार्थी घर को बनाया गया है। लेकिन इस शरणार्थी घर को इसलिए बनाया गया था ताकि लोग बाढ़ से बच सकें, लेकिन यहाँ की जो स्थिति है, इस इमारत की जो स्थिति है, उसको देख करके आप ये समझ सकते हैं कि यहाँ पर कोई भी व्यक्ति अगर आता है तो काफ़ी ज़्यादा रिस्क पर आता है, क्योंकि इसकी स्थिति काफ़ी ज़्यादा जर्जर है। मैं आपको दिखा दे रही हूँ तस्वीर में, आप देख सकते हैं कि किस तरह से जो यहाँ के खंभे हैं, पिलर्स हैं, वो गिरने की स्थिति में है। ऊपर जो ये टीन शेड लगा हुआ है ये भी गिर चुका है। तो ऐसे में जो लोग यहाँ पर, वैसे तो लोग आते ही नहीं हैं, और जो आते भी हैं उनके लिए काफ़ी ज़्यादा रिस्की बन चुका है ये शरणार्थी घर। ये जो इमारत है, पहले मैं आपको इसकी स्थिति दिखा देती हूँ। ये भी बहुत ही ख़राब स्थिति में है, बहुत जर्जर हालत है इस इमारत की। और दरअसल हमें जब इसके बारे में जानकारी हमने इकट्ठा की तो हमें ये पता चला कि ये जो इमारत है ये शरणार्थी घर है। ये शरणार्थी घर इसलिए बनाया गया था क्योंकि ये गांव अक्सर करके बाढ़ग्रस्त हो जाता है, जिसकी वजह से लोगों के पास रहने की जगह नहीं होती है, इसलिए ये इमारत बनवाई गई है। देखिए छोटे-छोटे यहाँ पर कमरे बनाए गए हैं, एक दो तीन चार, चार कमरे हैं यहाँ पर, और उस तरफ भी जो है वो तकरीबन तीन कमरे हैं। यह है जहाँ पर लोग बाढ़ की स्थिति में यहाँ आकर रह सके, इसलिए ये बनाया गया है। लेकिन यहाँ की स्थिति देखिए, दीवारें जो है वो जर्जर हैं, टूटी हुई हालत में है, पूरी तरीके से जाले लग चुके हैं। और यहाँ पिलर्स की स्थिति हम आपको दिखा देते हैं। ये देखिए पिलर्स के जो है वो प्लास्टर तो निकल ही चुके हैं, केवल सरिया बाकी है। और ये देखिए ये कितनी ख़राब स्थिति है, ये पिलर आधा लटक रहा है।
ये आधा लटक रहा है, किसी भी वक्त गिर सकता है और गलती से भी अगर कोई व्यक्ति आसपास खड़ा हो तो उसे गंभीर चोट लग सकती है। तो ये जो टीन शेड बना हुआ है, ये आप देख सकते हैं दोस्तों कि कितना ज़्यादा खतरनाक है। अब इसके बारे में जानकारी जो है वो आगे की हमें यहाँ के प्रधान जी देंगे, जिन्होंने हमें इसके बारे में बताया है।
किसी दरिया प्राइमरी स्कूल है, पंजाब नेशनल BANK है, कोई भी गलती से अगर बच्चा आ जाता है तो कब गिर जाएगा इसका कोई भरोसा नहीं है।
जी। हम्म, हम्म। हम्म। बिल्कुल, हम भी जिस वक्त यहाँ पर खड़े हैं अभी भी हमें डर ही लग रहा है कि कहीं गलती से ऊपर से कुछ कोई प्लास्टर ना गिर जाए, कोई दिक्कत ना हो जाए। इस तरह से जो है यहाँ की हालत ख़राब है। देखिए यहाँ भी हम आपको एक बार ले चलते हैं इस कमरे में भी, कमरे की हालत देखिए ज़रा। कभी कोई ऐसा आ, साल रहा है जब यहाँ बाढ़ आई हो गांव में और लोग यहाँ पर आए हो रहने के लिए?
सभी लोग यहाँ पर ऐसा है, ये ऊंचा स्थान है, बाढ़ के लिए सभी लोग एकत्रित होते हैं, अपनी महेशी वहेशी लेकर के यहाँ रहते हैं और सबका गुजर बसर होता था।
जी। हम्म। जी।
लेकिन अब इसमें डर से किसी समय नहीं कोई रह रहा है।
हम्म।
सभी लोग बंधे पर टाटी मड़ी डाल देंगे, लेकिन इसमें नहीं कोई रह, रह रहा है।
इसमें नहीं कोई रह, बिल्कुल कैसे रह सकते हैं आप?
हाँ।
देखिए ना जरा पिलर की स्थिति देखिए, नीचे कुछ है ही नहीं, पिलर ऐसे आसमान में लटक रहा है। ये ये इस गांव की स्थिति है। मुझे आ, अचंभित हो रही हूँ मैं इस स्थिति को देख करके कि आखिर कैसे जो है वो गांव के लोग रहते होंगे, बाढ़ के समय में लोग किस तरह से रहते होंगे।
नहीं रहला डर लगला गिर जाई दबा जाई डर लगला कि गिर जाई तो दबा के बांधे उन्हें मड़ई डाल के रहला सब ये बंधा पर।
हाँ चाचा जी। हाँ। हाँ। तो चाचा जी केहू आयल नहीं यहाँ पे जब बाढ़ हो आवला तो अधिकारी लोग नहीं आवेला आप लोगन के देख रेख करे खातिर कि आप लोग कहाँ रहत हमें?
काहे आवला ना आवला देख रेख के कहीं चल जाना लोग कहीं पता नहीं चलला।
हाँ। तो आखिर एकर स्थितियाँ काहे ना नीक भई?
आ तो प्रधान वाला ज्ञान बाड़ा प्रधान के चाही कुल करे के।
हाँ प्रधान जी तो यहीं बाड़े हैं, प्रधान जी प्रधान जी बन गए हैं आप।
ये तो प्रधान अभी तो नहीं है।
हाँ, हम तो ठीक है, साल भर जब से हुए हैं तो
अभी नए है तभी जांच
हाँ हाँ।
कितने बार बीडीओ साहब को भी बुलाए और लोगों को बुलाए।
भी आया है। इन्हीं के राज में जांच आया है।
मान लीजिए ये काम मनरेगा से भी नहीं होने वाला, बहुत ज़्यादा इसमें पूंजी लगेगी ना, तो हम अपने फंड से क्या क्या करा सकते हैं गांव में?
पूंजी लगेगी, बिल्कुल बिल्कुल।
खड़ंजा कराएं, आरसीसी कराएं, किसको कराएं?
हम्म हम्म। तो इसको करवाने के लिए आप किस अधिकारी के पास आपको जाना होगा?
हम या तो डीएम जी के पास जाएं या तो फिर और कहीं अपने ग्राम विकास अधिकारी सीडीओ साहब के पास अपना जाएं, तभी अगर
हम्म हम्म। हम्म। तो चलिए प्रधान जी, आपसे हम उम्मीद करते हैं, क्योंकि हमने आपसे बात भी की है और आप इस गांव के बारे में काफ़ी कुछ सोचते हैं, इसलिए उम्मीद करते हैं कि आप जब भी किसी अधिकारी के पास जाएं तो इसकी समस्या ज़रूर उठाइएगा, क्योंकि ये वाकई बहुत बड़ा खतरा है।
जी।
दोस्तों मैं इस तरफ भी आपको दिखा देती हूँ। यहाँ देखिए, ये एक प्राइमरी स्कूल है। अब छोटे-छोटे बच्चे जो प्राइमरी स्कूल से निकलते होंगे, हो सकता है कि बच्चे खेलने के लिए कभी इधर से गुजर रहे हों या इधर इस शरणार्थी घर में कभी जा रहे हों, तो ऐसे में गलती से भी अगर वो वहाँ जाते हैं तो एक बड़ा खतरा जो है वो नज़र आता है। ये देखिए ना किस तरीके से टीन शेड जो है वो टूट गया है, जाहिर सी बात है नीचे गिरा होगा, तो कई तरह की समस्याएं जो है वो आपको यहाँ पर नज़र आ रही होंगी। ये देखिए, तो दोस्तों, ये है डीहाघाट गांव की कहानी, जिसकी हर समस्या हमने आपको उजागर करके दिखाई, आपको बताया कि आखिर इस गांव में क्या-क्या असुविधाएं हैं, क्या-क्या दिक्कतें हैं और उम्मीद करते हैं कि जल्द ही इन पर कार्य भी होगा। ग्रामीण न्यूज़ ऐसी और भी कहानियां, ऐसी और भी स्टोरीज आपके सामने लेकर आएगा, लगातार गांव की तस्वीर को बदलने के लिए कोशिश करता रहेगा। तो अगर आपको हमारी ये कहानी अच्छी लगी तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें, साथ ही हमारे चैनल ग्रामीण न्यूज़ को सब्सक्राइब करना ना भूलें।